Hello students, polyester polymer condensation polymerization का example है Condensation polymerization जिसमें एक या एक से अधिक molecule मिल करके एक बहुलक बनाते हैं और उसमें water release करते हैं जैसे टेरिलीन की बात करें तो टेरिलीन ग्लाइकॉल और टेरेप्थेलिक एसिड के Condensation polymerization से बनता है टेके ओ-H C-S-2 C-S-2 O-H प्लस H-C-C-6-H-4-C-6-H-4-C-O-H तो इसका Condensation polymerization करा करते हैं तो water का एक molecule इसमें से निकल जाते हैं और अगर इसके हम यहां पर N molecule लिए हो इसके भी हम N molecule लिए हो तो H क्यों के स्वारी करते हैं यहां एच स्वारी के बनेगा यह O, double bond, C6H4, C double bond O, और N, OH, और water के एक molecule निकल जाएगा, इसी को हम लोग टेरिलीन कहते हैं, इसी को हम लोग नाम क्या दिया है, टेरिलीन, तो टेरिलीन का निर्मार, हम ग्लाइकॉल और टेरिप्थेलिक एसिड से करते हैं, ग्लाइकॉल और टेरिप्थेलिक एसिड के N molecules को लेकर के इसमें water निकाल देते हैं, तो टेरिलीन प्राप्त होता है, यह एक polyester polymer है, ठीक, ठैंक्यू आज़े,